आगे रिंग भी अपनी फीलिंग्स को नहीं रोक पाती और वो जाकर सिंह को Kiss कर लेती है और उसके बाद वो दोनों यहाँ पर रोमांस करते हैं। अगर आप रोमांस के दीवाने हैं तो आपको यहाँ पर भरपूर रोमांस देखने को मिलेगा। अगली सुबह सिंह रिंग से पूछता है क्या तुम्हें कल रात को लेकर रिग्रेट तो नहीं हो रहा? तो रिंग कहती है मुझे किसी बात का रिग्रेट नहीं है, बस मेरे लिए इतना ही काफी है कि तुम मेरे साथ हो और हम दोनों साथ में बहुत खुश हैं। आगे उन लोगों को पता चलता है कि सोई अपने दम पर पूरे एम्पायर को बहुत ही अच्छी तरह से चला रही है और वो ते के काम में आड़े भी डाल रही है। तो ते जैसे ये न्यूज देखता है वो तो पूरी तरह बौखला जाता है और इधर सिंह भी पूरी तरह बौखला जाता है क्योंकि जब वो कंपनी संभाल रहा था तो उससे कोई भी काम अच्छे से नहीं हुआ, लेकिन जब सोई कंपनी संभाल रही है तो वो सब कुछ अच्छे से मैनेज कर रही है और सेंग को इसी बात से बहुत ही जलन होती है। इधर ते को सोई पर बहुत ही गुस्सा आता है और उसे लगता है कि आगे चलकर सोई उसके रास्ते का कांटा बनेगी, क्यों ना वो उसे अभी ही उखाड़ कर फेंक दे। आगे डॉक्टर सोई से मिलने के लिए आता है क्योंकि सोई उससे बहुत ही गुस्सा रहती है और सोई डॉक्टर से बात भी करना नहीं चाहती। तो डॉक्टर कहता है प्लीज मेरी बात सुन लो, उसके बाद तुम्हारा जो फैसला होगा मुझे मंजूर होगा। आगे डॉक्टर और सोई एक दूसरे से बात कर ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर इकाची आ जाता है उन दोनों को मारने के लिए। तो वो दोनों अपनी जान बचाकर वहाँ से भाग जाते हैं, लेकिन इकाची उन लोगों का पीछा ही नहीं छोड़ता। इधर सोई इस हादसे से पूरी तरह डर जाती है और उसे लगता है कि अब वो नहीं बच पाएगी। तो वो अगर ये हमारा आखिरी वक्त है तो मैं चाहती हूँ कि डॉक्टर से अपने प्यार का इजहार कर देती है और कहती है कि मैं तुम्हें बताऊं कि मैं तुम्हें कितना पसंद करती हूँ, मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ। और सोई उसे Kiss कर लेती है। तो डॉक्टर ये सुनकर उसे देखता ही रह जाता है और फाइनली इन दोनों की भी लव स्टोरी पूरी हो जाती है। वेल ये लोग इस सिचुएशन में भी रोमांस फरमा ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर इकाची आ जाता है और उन दोनों को रंगे हाथ पकड़ लेता है और उन दोनों को जान से मारने ही वाला होता है कि तभी वहाँ पर बो आ जाता है और इकाची जैसे ही बो को देखता है वहाँ से भाग जाता है और इसी तरह इन दोनों की जान बच जाती है। आगे जब पूरी फैमिली को इस बारे में पता चलता है तो वो लोग पूरी तरह परेशान हो जाते हैं और सिंह सोई को कहता है तुम्हारे ऊपर भी खतरा मंडरा रहा है, इसलिए तुम्हें सेफ्टी के साथ रहना होगा और वो आज के बाद तुम सोई की देखभाल करोगे और उसके चौबीसों घंटे रहोगे क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ते अपनी चालाकी से सोई को कुछ कर दे। तो गिफ्ट कहती है मुझे लगता है कि ते ये सब मेरी वजह से कर रहा है, हमें ते का कोई ना कोई इलाज ढूंढना ही होगा। तो सिंह कहता है ते की बहुत मनमानी हो गई, अब मैं उसे उसकी असली औकात दिखा कर ही रहूंगा। इधर सिंह को जब पता चलता है कि इकाची ने सोई को मारने की कोशिश की है तो उसे बहुत ही गुस्सा आता है और वो कहता है हमारी दुश्मनी तो सिंह से है ना, तो इन सब के बीच सोई कैसे आ गई। तो ते इस बात को कवर करने के लिए सिंह से माफी मांगता है और कहता है मेरे बंदों से गलती हो गई, प्लीज माफ कर दो उन्हें, आइंदा से वो लोग ऐसी गलती नहीं करेंगे। वेल सिंह कितना भी बड़ा कमीना क्यों ना हो पर वो सोई की जान लेना बिल्कुल भी नहीं चाहता क्योंकि सोई ने कभी भी उसके साथ कुछ भी बुरा नहीं किया होता है, वो हमेशा उसे सपोर्ट ही किया करती थी। अगले सुबह रिंग की आंखों की रोशनी चली जाती है तो सिंह ये सब देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और वो कहता है ये सब कैसे हो सकता है, तुमने तो कोई फ्यूचर भी नहीं देखा और ना ही तुम्हारे फ्यूचर में कोई मरा है, फिर तुम्हारी आंखों की रोशनी कैसे जा सकती है। तो रिंग कहती है मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। आगे सिंह इसके बारे में अपने डॉक्टर दोस्त को बताता है तो वो उसे चेक करता है तो वो उसे कहता है मुझे नहीं लगता कि रिंग की आंखों में कोई प्रॉब्लम है, इसकी आंखों की कंडीशन पूरी तरह ठीक है, फिर ये देख क्यों नहीं पा रही, कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्यों ना हम इसे डॉक्टर से दिखाएं, वही हमें पूरी बात बताएंगे कि आखिरकार इसकी आंखों को क्या हुआ है। तो सिंह कहता है तुम सही कह रहे हो, हमें इसे डॉक्टर को दिखाना चाहिए। इधर काजोर की नर्स काजोर की हेल्प करती है उसके साइको बेटे से उसे आजाद करवाने के लिए, और वो ते के सामने ऐसी एक्टिंग करती है कि उसके पापा की तबीयत बहुत ही खराब है, अगर हम इन्हें हॉस्पिटल नहीं ले गए तो इनकी जान भी जा सकती है। तो ते ये सब सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है क्योंकि वो अपने पापा के लिए ही तो बदला ले रहा है और अगर उसके पापा ही नहीं रहेंगे तो फिर उसके बदला लेने का क्या मकसद रह जाएगा। इधर रिंग अपनी आंखों को लेकर बहुत ही परेशान रहती है, उसे समझ में नहीं आता कि आखिरकार उसकी आंखों को क्या हो गया। तो सिंह कहता है तुम टेंशन मत लो, बहुत जल्द तुम ठीक हो जाओगी और अगर तुम्हारी आंखें वापस नहीं भी आई तो मैं पूरी ज़िंदगी तुम्हारा ख्याल रखूंगा, इसलिए तुम्हें इन सब के बारे में सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब तक तुम्हारा पति तुम्हारे साथ है तुम्हें कोई प्रॉब्लम छू भी नहीं पाएगी। आगे वो लोग रिंग की आंखों का चेकअप करवाने के लिए जाते हैं तो डॉक्टर उन लोगों को बताते हैं कि रिंग की हालत तो बिल्कुल ठीक है, उसकी आंखों में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पता नहीं उसकी आंखों की रोशनी क्यों चली गई है। मैंने आज तक ऐसा रेयर केस बिल्कुल भी नहीं देखा है। मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा कि आखिरकार रिंग की आंखों में क्या प्रॉब्लम हो गई है जो उसकी आंखों की रोशनी चली गई है। तो वो लोग ये बात सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं।
तो वो
डॉक्टर कहता है अगर रिंग की आंखों की रोशनी एकाएक गई है तो वो एकाएक वापस भी आ सकती है। आगे ते अपने पापा को हॉस्पिटल लेकर जाता है और उनका इलाज करवाता है और उसके बाद वो अपने पापा को लेकर जाने लगता है।
तो
वो नर्स डॉक्टर से इशारों में हेल्प मांगने की कोशिश करती है तो वो डॉक्टर ये सब देख लेता है। इधर ते को भी उस नर्स पर पूरी तरह शक हो जाता है और उसे लगता है कि दाल में कुछ ना कुछ काला जरूर है। दूसरी तरफ सिंह अपनी वाइफ को बहुत ही अच्छे से पैम्पर करता है, उसके साथ टाइम स्पेंड करता है और यहाँ पर ये दोनों एक दूसरे के साथ रोमांस भी करते हैं। आगे रिंग सिंह को कहती है अगर मेरी आंखों की रोशनी नहीं आई तब तुम क्या करोगे, तब तो मैं तुम्हारे ऊपर बोझ बन जाऊंगी ना। तो सिंह कहता है तुम मेरे ऊपर कभी भी बोझ नहीं बन सकती क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। अगर तुम्हारी आंखों की रोशनी नहीं भी आई तो भी मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा और तुमसे बहुत प्यार करूंगा। दूसरी तरफ ते उस नर्स को मारने लगता है और कहता है हॉस्पिटल में तुमने क्या गुल खिलाया, क्या तुमने हॉस्पिटल में किसी से हेल्प मांगी? तो वो नर्स भी ते के सामने डटकर खड़ी हो जाती है और कहती है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, अगर तुम्हें मेरी बातों पर बिलीव नहीं हो रहा तो मेरा फ़ोन चेक कर लो। तो ते को इस बात पर और गुस्सा आ जाता है और वो उस नर्स को और मारने लगता है, पर उसके साथ ही उसे रोक लेते हैं और वहां से उसे जाने को कहते हैं। अगली सुबह रिंग अपने दोस्तों के साथ फाइटिंग अगली सुबह रिंग अपने दोस्तों के साथ फाइट की प्रैक्टिस कर रही होती है तो वो अनजाने में ही रिंग को मार देता है और ये सब सिंह देख लेता है। उसका गुस्सा तो सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और वो बो को मारने के लिए दौड़ने लगता है और कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी वाइफ को मारने की। और सिंह बो से लड़ाई कर ही रहा होता है कि तभी रिंग उसे बताती है कि मेरी आंखों की रोशनी वापस आ गई है। तो सिंह जैसे ये सुनता है उसकी खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं रहता। आगे सिंह रिंग से पूछता है जब तुम्हारी आंखों की रोशनी वापस आ गई है तो तुम आंख पर पट्टी बांधकर लड़ाई क्यों कर रही थी? तो रिंग कहती है वो तो मैं इमरजेंसी के लिए तैयार हो रही थी।
कभी कभी मेरी आंखों की रोशनी चली जाती है और जब मेरी आंखों की रोशनी चली जाएगी तो मैं किसी से फाइट भी नहीं कर पाऊंगी और ना ही खुद की रक्षा कर पाऊंगी, इसलिए मैं इस तरह प्रैक्टिस कर रही थी ताकि मैं खुद को बचा सकूं और तुम्हें भी बचा सकूं। तो सिंह कहता है तुम्हें ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जब तक मैं तुम्हारे साथ हूँ मैं तुम्हारे ऊपर खतरा मंडराने भी नहीं दूंगा। तो रिंग कहती है हाँ मैं जानती हूँ कि तुम कभी भी मुझ पर कोई भी खतरा आने नहीं दोगे, लेकिन फिर भी चौकन्ना रहने में क्या प्रॉब्लम है। तो सिंह कहता है अगर ऐसी बात है तो चलो मैं तुम्हें फाइट करना सिखाता हूँ। तो रिंग कहती है क्या तुम मेरे सामने टिक पाओगे? तो सिंह कहता है वो तो वक्त बताएगा। आगे वो दोनों फाइट करते हैं तो सिंह इसी मौके का फायदा उठाकर रिंग के साथ फ्लर्ट करता है और उसके खूब मजे लेता है। तो रिंग ये सब देखकर पूरी तरह बौखला जाती है और वो सिंह को खींचकर उसके प्राइवेट जगह पर मारती है, जिस वजह से बेचारा पूरी तरह बौखला जाता है। और इधर सारे लोग उन दोनों की क्यूट सी फाइट को देखकर खूब हंसते हैं। इधर ते अपनी मासूका को डॉक्टर के पास भेजता है दवाई लेने के लिए कि तभी वहाँ पर पुलिस आ जाती है और उसकी मासूका को पकड़ लेती है। और ते ये सब बाहर से ही देख रहा होता है और वो समझ जाता है कि किसी ने पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया है कि वो लोग यहाँ पर आने वाले थे। आगे ते भी वहाँ से भागने की कोशिश करता है पर पुलिस उसे चारों तरफ से घेर लेती है, पर ते भी अपनी चालाकी से बाज नहीं आता और उन लोगों को मार पीट कर वहाँ से भाग जाता है और पुलिस के हाथ कुछ भी नहीं लगता। और इधर ते की मासूका भी पुलिस को चकमा देकर वहाँ से भाग जाती है। आगे ते की मासूका जब घर पहुंचती है तो सिंह सारा इल्जाम ते की मासूका पर ही लगाने लगता है। किसी ने पुलिस को कॉल किया होगा, वरना पुलिस को कैसे पता चला कि आज तुम वहां पर जाने वाले थे। तो ते को बहुत ही गुस्सा आता है और वो अपनी मासूका को खूब कूट कूट कर मारता है। वेल कहते हैं ना, सबको अपने पापों की सजा इसी जन्म में मिलती है, तो ते की मासूका को भी उसके पापों की सजा इसी जन्म में मिल गई। आगे ते सीधा उस नर्स के पास जाता है और कहता है तुमने उस डॉक्टर से हेल्प मांगी थी ना। तो बेचारी नर्स ते से माफी मांगने लगती है पर ते उसकी एक बात भी नहीं सुनता और उसे खूब मारता है। तो काजोर को ये सब देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो अपने बेटे को रोकता है। और यहीं पर ते को पता चलता है कि उसके पापा ठीक हो गए हैं, पर ये बात उन लोगों ने उससे छुपाई। तो ते को बहुत ही गुस्सा आता है और वो अपना सारा गुस्सा उन लोगों पर निकालता है और उन्हें डरा धमकाकर वहां से चला जाता है। तो काजोर अपने साइको बेटे की ऐसी हरकत देखकर तो पूरी तरह डर जाता है और उसे समझ में नहीं आता कि वो अपने साइको बेटे के जेल से बाहर निकले तो निकले कैसे। दूसरी तरफ पुलिस वाले सिंह के पास आते हैं और उसे पूरी बात बताते हैं और उन्हें यहाँ पर यह भी पता चलता है कि काजोर जिंदा है और काजोर ही ते का बेटा है। तो वो लोग ये बात जानकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। आगे रिंग को सिंह की फिक्र होने लगती है तो सिंह कहता है तुम टेंशन मत लो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। पर रिंग शांति नहीं होती और वो ते को लेकर बहुत ही परेशान रहती है। तो सिंह कहता है तुम परेशान क्यों होती हो, मैं सब ठीक कर दूंगा। कि तभी रिंग जैसे ही सिंह का हाथ छूती है उसे फिर से एक फ्यूचर दिखाई देता है जहाँ पर ते दादाजी को जान से मार रहा होता है। तो रिंग जैसे ये फ्यूचर देखती है वो तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और वो सीधा सिंह को इस बारे में बताती है। अगली सुबह वो लोग हड़बड़ी में दादाजी से मिलने के लिए जाते हैं और रिंग दादाजी को सही सलामत देखकर राहत महसूस करती है। तो दादाजी कहते हैं तुम मेरी फिक्र मत करो, मेरे पास बहुत सारे बॉडीगार्ड हैं, वो लोग मुझे छू भी नहीं पाएंगे। इधर रिंग और सिंह ये इधर रिंग और सिंह बहुत ही टेंशन में रहते हैं कि रिंग आखिरकार फ्यूचर कैसे देख सकती है। दादाजी ने तो कहा था कि जैसे ही रिंग अपनी पवित्रता खो देगी वैसे ही वो फ्यूचर देखना बंद कर देगी, तो फिर वो फ्यूचर कैसे देख सकती है। तो पोल कहता है मुझे लगता है कि दादाजी ने ये सब शायद झूठ बोला होगा और शायद ये भी हो सकता है कि रिंग की शक्तियाँ इसलिए नहीं गई क्योंकि उसे उसका सच्चा प्यार मिल गया है, शायद उसके सच्चे प्यार की वजह से उसकी शक्तियाँ नहीं गई। तो वो लोग ये बात सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। आगे दादाजी सिंह को आगे दादाजी सिंह से बात आगे दादाजी सिंह को बात करने के लिए बुलाते हैं और उससे पूछते हैं कि ते वाला मामला कहाँ तक पहुँचा। तो सिंह कहता है पुलिस वाले छानबीन कर रहे हैं, हम लोग बहुत जल्द ते को पकड़ लेंगे। तो दादाजी कहते हैं तुम्हारे और रिंग के बीच क्या चल रहा है। तो सिंह दादाजी को बताने ही वाला हो कि वो दोनों असल मायने में पति पत्नी बन गए हैं कि तभी वहाँ पर रिंग आ जाती है और वो सिंह को रोक लेती है दादाजी को ये बात बताने से और उसे किसी बहाने से वहाँ से लेकर चली जाती है। आगे सिंह रिंग को कहता है तुमने मुझे बताने से क्यों रोका। तो रिंग कहती है मैं नहीं चाहती कि दादाजी ये सब जानकर टेंशन में आ जाए। तो सिंह कहता है इसमें टेंशन में आने वाली क्या बात है, दादाजी ये जानकर तो खुश होंगे कि तुम अपनी पवित्रता खोकर भी अपनी शक्तियों की मालिक हो और तुम्हारी शक्तियां अभी भी तुम्हारे पास है। तो रिंग कहती है मुझे नहीं पता, लेकिन इस बारे में दादाजी से बात करना थोड़ा अजीब नहीं लग रहा। तुम किस मुंह से बताओगे कि हम दोनों एक हो गए हैं, तुम्हें थोड़ा अजीब नहीं लग रहा। तो सिंह ये बात सुनकर हंसने लगता है और वो रिंग का फिर तो सिंह ये बात सुनकर हंसने लगता है और वो फिर से रिंग के साथ फ्लर्ट करने लगता है। वेल आपको यहाँ पर इन दोनों का रोमांटिक सीन भी देखने को मिलेगा। इधर दादाजी भी उन दोनों को एक साथ देख लेते हैं और दादाजी को पता चल जाता है कि ये दोनों एक दूसरे के काफी करीब आ गए हैं और ये बात उन लोगों ने उनसे छुपाई है।